नमो नमहा मनिका संस्कृत अभ्यास पुस्तकस्य अनुशिक्षणी भवताम स्वागतम। अध्यवयं प्रथम अभ्यासस्य ख भागी व्यंजन संधिम् पठामह। अस्य व्यंजन संधिहे का भागी परसवर्ण संधिम् पठामह। व्यंजन संधिहे केचन अम्षाह असमाभिही नवमी श्रेण्याम अपी पठिताह संति। अधुना तान पूर्व पठिताम्षान स्मरामह। व्यंजन संधिही इत्तुक्ते किन। पूर्व पदस्य अंते यदि व्यंजनम् भवति ततहपरं स्वरहा व्यंजनम् वा भवति तयोह। मेलनेन यह विकारहा भवति सह व्यंजन संधिही इत्ति। उदाहरणम् यथा जेगत ईशहा इति। अस्य संधिरूपं भवति जेगत ईशहा इति। अत्र विकारहा वर्तते दु इति। वाक्दानम् इति। अस्य संधिरूपं भवति वाक्दानम् इति। अत्र विकारहा वर्तते गु इति। अधुना अधोलिकितं अनुच्चेदं पठामह। वर्षार्तव आकाशहा मेगैही आच्छादितहा भवति। गृष्मतापेन तप्ताह नराह सुखं लभंते। पवनह मंदं मंदं वहति। वर्षाबिंदवह भूमिन्स नापयंति। भूमिही उष्णं वाश्पं मुँचति। कृषकाणा मनह प्रसन्नं जायते। प्रिक्रतिही हरितं वेशं धारयती। अस्मिन अनुच्छेदे हरिताक्षरेही केचन पदानी लिखितानी संति। अपिच येतेशु पदेशु अनुस्वारहा दृष्यते। येशह अनुस्वारहा व्येंजन संथेहे अस्ति। व्येंजन संथाउ अनुस्वारहा कदाभवती। येदा पदान्त मकारात परे व्येंजन वरणाह भवंती। तदा मकारस्य स्थानी अनुस्वारहा भवती। येधा नराह सुखम लभंते। अत्र सुखम येधि पदस्य अनुस्वारहा भवती। मकारात परे ला येधि व्येंजन वरणाह अस्ति। अतह मकारस्य स्थानी अनुस्वारहा भवती। अधुना वाक्यम भवती नराह सुखम लभंते। इति। येवमेवा मन्दं मन्दं भोमिन उष्णं वाश्पं कृषकानां प्रसन्नं हरितं वेशं इत्यादिशु पदेशु अपी। मकारस्य स्थानी अनुस्वारहा भर्तते। अधुना एतानी उदाहरणानी पश्यामः अत्र एकस्मिन भागे मकार युक्तम वाक्यम अस्ति। द्वितीयस्मिन भागे अनुस्वार युक्तम वाक्यम अस्ति। येथा शिष्यहा गुरुम प्रुच्छती इति। अस्मिन्वाक्य गुरुम इति पदस्य अन्ते मकारह अस्ति मकारात्परे पु इति व्यंजनवर्णह अस्ति अतह मकारस्य स्थानी अनुस्वारह भवति अधुना वाक्यम भवति शिष्यहा गुरुम पुच्चति इति क्रुष कहा मेघं पश्यती इती द्वितीयं वाक्यं वर्तते मेघं इती पदस्य अंतिमवर्णह कह वर्तते मेघं इती पदस्य अंतिमवर्णह मु इती वर्तते मकारात परे कहवरणह अस्ति? मकारात परे प इति व्यंजनवरणह अस्ति. अतहा अत्र मकारस्यस्थानी अनुस्वारह भवति. अधुना वाक्यम भवति कृष कहा मेघं पश्यति इति. एवमेव बालिका पाठं स्मरति. अस्य अनुस्वारयुक्तम वाक्यम भवति बालिका पाठं स्मरति इति. त्वं चित्रम रचयति. अस्य अनुस्वारयुक्तम वाक्यम भवति. त्वं चित्रम रचयति. इति. अधुना येतानि उदाहरनानि पश्यामह. नवीनहा ग्रामं गच्चति. सहा वाहनन चालयति. आकाशे वायुयानन डयते. चात्रा गीतां पठति. अध्यापकह चात्रं तर्जयति. इति. अत्र ग्रामं गच्चति. वाहनन चालयति. वायुयानन डयते. गीतां पठति. चात्रं तर्जयति. इत्येतेशु पदेशु. कश्चन भेदहा दृष्यते खलू. येशह भेदहा संथिकारणात वर्तते. येतेशु पदेशु कह संथिही वर्तते? अत्रा परसवर्ण संथिही वर्तते. परसवर्ण संथेही पठनात्त पूर्वं वर्गीयव्यंचनानी कानी इती पश्यामहा. वर्गीयव्यंचनानी कवर कहा? कु, ख, ग, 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 चवर कहा? च, छ, ज, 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 टवर कहा? ट, ठ, ड, ड, ध, न. पवर कहा? प, भ, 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 म. येते पंचविम्षति वर्णाह वर्गीयव्यंचनानी संथि. परसवर्ण स्या कहा अभिप्रायहा? अनुस्वारस्य पुरतहा कश्यन वर्गीयव्यंचनानी यदा भव्यंचनानी इती. तदा सदृषवर्गस्य यह अनुनासिकवर्णह आदेशह भवती, सह अनुनासिकवर्णह परसवर्णह कथ्यते. यथा माता पाकम करोती. अत्र पाकम इति पदस्य अन्ते अनुस्वारह अस्ति. अनुस्वारस्य पुरतहा क इती कवर्गीयव्यंचन वर्णह अस्ति. कवर्गस्य अनुनासिकवर्णह अ इती अस्ति. अतह अनुस्वारस्य स्थानी ग इती भवती. अयं ग वर्णह एव परसवर्णह उच्छते. अधुना संधियुक्त पदंभवती पाकम करोती इती. परसवर्ण संथेह नियमह. अनुस्वारात्य परतह यह अपि वर्गीयव्यंचन वर्णह भवती. अनुस्वारस्य स्थानी तस्य वर्गस्य पंचम वर्णह भवती. अधवा अनुस्वारह एव तिष्ठती. अर्थात्विकल्पेन परसवर्ण आदेश्य भवती इती नियमह. अधुना उदाहरणानुसारं परसवरण संधिन कुर्मः यथा राकेशह विद्यालयं गच्छति अस्मिन्वाक्के विद्यालयं इत्यस्मिन्पदे अनुस्वारह अस्ति अनुस्वारात् परे ग इती व्यंजन वरणह अस्ति ग वरणह कस्य वर्गस्य अस्ति कवर्गस्य अत्र कवर्गस्य अंतिमवर्णहा कह अस्ति? कवर्गस्य अंतिमःवर्णहा गा इति येशह गा वर्णहा येवा अत्र परसवर्णहा मन्यते अतह अनुस्वारस्य स्थानी परसवर्णहा गकारहा भवति अधुना संधियुक्त पदं भवती विद्यालयंगच्चती इति भारत्याह कोशह संचयात नश्यती इति प्रथमं उदाहरणं वर्तते। संचयात इत्यस्मिन्पदे अनुस्वारह वर्तते। अनुस्वारात परे च इति चवर्गीयः व्यंजन वर्णह वर्तते। चवर्गस्य पंचमह वर्णह इति वर्तते। अतह अनुस्वारस्यस्थानी परसवरणं व्यकारं लिखामह अधुना संधियुक्त पदंभवती संचयात इति अग्रिमं उदाहरणं वर्तते सह एकं भयंकरं दृष्यं अपश्यत। अस्मिन्वाक्की त्रयह अनुस्वाराह संति प्रथमात अनुस्वारात परे भ इति पवर्गीयः व्यंजन वर्णह अस्ति। पवर्गस्य पंचमवर्णह कहा? पवर्गस्य पंचमवर्णह म इति वर्तते। अतहा, अनुस्वारस्य स्थानी, परसवरणं मकारं लिखामह, अधुना, संधियुक्तपदं भवती, एकं भयंकरं, इति, वितीयात अनुस्वारात परे, क इति, कवर्गीयह व्यंजन वरणह अस्ति, कवर्गस्य पंचमहा वरणह, कहा, कवर्गस्य पंचमहा वरणह, इति, अस्ति, अतहा, अनुस्वारस्य स्थानी, परसवरणं मकारं लिखामह, अधुना, संधियुक्तपदं भवती, एकं भयंकरं, इति, अन्तिमात अनुस्वारात्टु परे द इति तवर्गीयह व्यंचन वर्णह अस्ति तकारस्य पंचम वर्णह न इति वर्तते अतहा अनुस्वारस्य स्थानी नकारं लिखामह अधुना संधियुक्त पदं भवती एकं भयंकरं दृष्यं इति तृतियं उदाहरणं वर्तते ये अविद्याम उपास्ते ते अन्धं तमहा प्रविशंती अत्र अनुस्वारात्टु परे कह व्यंचन वर्णह अस्ति अत्र अनुस्वारात्टु परे त इति तवर्गीयह व्यंचन वर्णह अस्ति तवर्गस्य पंचमह वर्णह न इति वर्तते अतह अनुस्वारस्य स्थानी न इति परसवरणं लिखामह अधुन संधियुक्तपदं भवती अन्धन तमह इति चतुर्थं उदाहरणं वर्तते नुरुपह रिपुम् जेयती अत्र अनुस्वारात्टु परे ज इति चवर्गीयह व्यंचन वर्णह अस्ति चवर्गस्य पंचमवरणह कहा चवर्गस्य पंचमवरणह न इति अतह अनुस्वारस्य स्थानी न इति परसवरणं लिखामह अधुना संधियुक्तपदं भवती रिपुम्जयती इति पंचमं उदाहरणं वर्तते सा नदीम तरती अत्र अनुस्वारात्टु परे कह व्यंचन वर्णह अस्ति अत्र अनुस्वारात्टु परे त इति तवर्गीयह व्यंचन वर्णह अस्ति तवर्गस्य पंचमह वर्णह न इति वर्तते अतह अनुस्वारस्य स्थानी न इति परवरणं लिखामह अधुना संधियुक्तपदं भवती नदीम तरती इति शष्टम उदाहरणं वर्तते संगच्चद्वं इति संगच्चद्वं इत्यस्य परसवर्ण संधिपदं किम्भवती संगच्चद्वं इत्यस्य परसवर्ण संधिपदं संगच्चद्वं इति भवती अत्र अनुस्वारात्परे ग इती कवर्गीयह व्यंचनवरणह अस्ति कवर्गस्य पंचमवरणह इती वर्तते अतह अनुस्वारस्यस्थानी परसवरणह गकारह भवति अन्तिमं उदाहरणं पठामह अहं वेदं पठामी इती अनुस्वारात्परे कव्यंचनवरणह वर्तते अनुस्वारात्परे प इती पवर्गीयह व्यंचनवरणह वर्तते पवर्गस्य पंचम वर्णहा कहा? पवर्गस्य पंचम वर्णहा मु इती वर्तते अतह संधियुक्त पदं भवती वेदं पठामी इती कुत्र परसवर्ण संधिही नभवती यदि अनुस्वारात परे अवर्गीयाह वर्णाह भवन्ती तरही अनुस्वारहा तथैवति श्ठती अर्थात कोपी विकारहा नभवती अवर्गीय व्यंजनानिकानी य, र, ल, व, श, श, स, ह इती येते वरणाह अवर्गीय व्यंजन वरणाह संती येतेशु अवर्गीय व्यंजन वरणेशु परेशु अनुस्वारह तथाएव तिष्ठती परिणामह नभवती यथा रावणं हंती अत्र अनुस्वारात परे हकारह अवर्गीय व्यंजनम् वर्थते अतह अत्र परसवर्ण संतीही नभवती येवमेवा त्वया कर्थुम् शिक्यते सहप्भलं येच्छती इती अपदान्त अनुस्वार नियमह यदि अनुस्वारह अपदान्तह भवती तदा वर्गीय वर्णेशु परेशु तस्यस्थानी नित्यम पंचमह वर्णह भवती अर्थात अपदान्तात अनुस्वारात परे यदि वर्गीय वर्णाह भवंती तरही अनुस्वारस्यस्थानी नित्यम पंचमवर्णह आदेशह भवती यथा अम कितहा, चम चलहा, कम ठहा, चम दनम, चम पकहा इति अधुन एतेशाम संधिम कुर्मह प्रथमे उदाहरणी अनुस्वारात परे क इति कवर्गीय व्यंजनम वर्थते कवर्गस्य अन्तिमवर्णह ग इति अतहा अस्यसंधिपदं भवती अंकितं इति द्रितिये उदाहरणी अनुस्वारात परे च इति चवर्गीय व्यंजनम वर्णह अस्ति चवर्गस्य अन्तिमवर्णह इति अतहा संधिपदं भवती चंचलह इति त्रितिये उदाहरणी अनुस्वारात परे च इति टवर्गीय व्यंजनम वर्णह अस्ति टवर्गस्य अन्तिमवर्णह इति अतहा संधिपदं भवती कंठह इति चतुर्थे उदाहरणी अनुस्वारात परे त इति तवर्गीय व्यंजनम वर्णह अस्ति तवर्गस्य अन्तिमवर्णह इति अतहा संधिपदं भवती चंदनम इति अधुन परसवर्ण नियमस्य तालिकां पूरयामह अत्र विद्यमानायां तालिकायां शट कोष्ठकानि संति प्रथमे कोष्ठके संथी सहित पदानि संति द्वितीये कोष्ठके पूर्वपदस्य अन्तिमह वर्णह प्रदत्तहा अस्ति तृतीये कोष्ठके उत्तरपदस्य प्रथमवर्णह प्रदत्तहा अस्ति चतुर्थे कोष्ठके पूर्वपदस्य अन्तिम अनुस्वारस्य स्थानी आदिश्टह पंचमवर्णह प्रदत्तह अस्ति पंचमे कोष्ठके संथी युक्तपदानी पूरणी यानी संति शष्ठे कोष्ठके संथे हे विकल्परूपानी प्रदत्तानी संति त्रणं चरती इती प्रथमं उदाहरणं पश्यामह, अस्मिन उदाहरणी पोर्व पदस्य अंतिमवर्णह कहवर्तती? पूर्वपदस्य अंतिमवरणह अनुस्वारह अस्ति अत्र पूर्वं मकारह आसेत्थ संधिंकृत्वा मकारस्य स्थानी अनुस्वारह जातह अस्ति एशा प्रिक्रिया सर्वेशु पदेशु अस्ति उत्तरपदस्य प्रथमह वरणह कहा? उत्तर पदस्य प्रथमहा वरणहा अस्ति चवर्गस्य च इती चवर्गस्य पंचमवरणहा कहा अस्ति चवर्गस्य अंतिमवरणहा य इती अस्ति अतहा अनुस्वारस्य स्थानी य इती परवरणन लिखामह अधुन संथियुक्तम पदम भवती, त्रुणन चरती इति, विकल्प रूपम किम भवती, त्रुणं चरती इत्तिएव भवती, पदांती परसवरणः सर्वदां विकल्पेन एव भवती. अतजह रूपद्वयम भवती, धनम् ददाती इती द्वितीयं उदाहरणं पश्यामह अस्मिन उदाहरणी पोर्वपदस्य अंतिमवरणहा वर्तते अनुस्वारहा इती उत्तरपदस्य आधिवरणहा वर्तते दु इती दु इती वरणहा तवर्गस्य अस्ती तवर्गस्य पंचमवरणहा कहा? तवर्गस्य पंचमवरणहा न इती अस्ति अतहा अनुस्वारस्य स्थानी न इती परसवरणन लिखामहा अधुन संधियुक्तम पदम भवती धनन ददाती इती विकल्पेन अस्यरूपम धनन ददाती इती भवती अलं करोती इती तृतियम उदाहरणं पश्यामहा अस्मिन उदाहरणी पूर्वपदस्य अंतिमवरणहा वर्तते अनुस्वारह उत्तरपदस्य आदिवर्णह क इति वर्तते. क इतिवर्णह कस्य वर्गस्य अस्ति. अस्य पंचम वर्णह ग इति वर्तते. अतहा अनुस्वारस्यस्थानी परसवर्णह ग इति आदेशह भवती अधुना संधियुक्तं पदं भवती अलंकरोती इति विकल्पेन अस्यरूपं भवती अलंकरोती इति भोजनं पच्चती इति चतुर्थं उदाहरणं पश्यामह अस्मिन उदाहरणी पूर्वपदस्य अन्तिमवर्णह वर्तते अनुस्वारह इति उत्तरपदस्य आदोव प इति वर्तते प इति वर्तते अतहा अनुस्वारस्यस्थानी पवर्गस्य पंचमवर्णह म इति आदेशह भवती अधुना संधियुक्तं पदं भवती, भोजनं पच्चती इती, विकल्पेना भोजनं पच्चती इती भवती वृक्षम परितहा, अत्रापी संधिकारियं एवमेव भवती, वृक्षम परितहा, अस्य संधियुक्तं पदं किम्भवती, अस्य संधियुक्तं पदं वृक्षम परितहा, इती भवती विकल्पेन व्रुक्षं परिताहा इति भवति प्रमाणं पीकते इति शष्ठं उदाहरणं पश्यामह अस्मिन उदाहरणी पोर्वपदस्य अन्ते अनुस्वारह वर्तते परपदस्य आदो त इति वर्णह वर्तते अनुस्वारस्य स्थानी परसवर्णह कह भवति? अनुस्वारस्य स्थानी टवर्गस्य पंचमवर्णह न इति भवति अतह संधियुक्तम पदम प्रमाणं पीकते इति भवति विकल्पेन प्रमाणं पीकते इत्यपी भवति संधियुक्तम इति अन्तिमं उदाहरणं वर्तते अस्मिन उदाहरणी पूर्वपदस्य अन्ते अनुस्वारह वर्तते परपदस्य आदव जु इतिवर्णह वर्तते जु इतिवर्णह चवर्गस्य अस्ति अतह अनुस्वारस्य स्थानी परसवर्णह य भवति अधुना संधिरूपं भवति संजातं इति विकल्पेन संजातं इति भवति अधुना द्वितियां तालिकां पठामह संधिच्चेदं कुर्मह अत्र एका तालिकां वर्तते तालिकायां कतिचन पदानी दत्तानी तेशां पदानां एकस्यां पंक्तव संधिविच्चेदं कृत्वा लिखामह अन्यस्यां पंक्तव तेशां विकल्परूपानी लिखामः प्रत्थमं उदाहरणं वर्तते पायसं भुंते इति अस्य संथी विच्छे दहा कह भवती? अस्य संथी विच्छे दहा पायसं भुंते इति भवती? यत्र यत्र संथी पदे वर्कस्य पंचमवरणहा दृष्यते तत्र तत्र संथी विच्छे दंक्रुत्वा अनुस्वारहा लेखनी यहा अस्य विकल्परूपं किम्भवती? अस्य विकल्परूपं पायसं भुंते इति भवती अत्र किमर्थं रूपद्वयं भवती? पायसं इत्यत्र विध्यमानहा मकारहा पदांते वर्तते अतहा मकारस्य स्थानी अनुस्वारहा भवती पुनहा अनुस्वारस्य स्थानी विकल्पेन परसवर्णहा अपी भवति द्वितीयं उदाहरणं वर्तते भोजनं करोति इति अस्य संथि विच्छे दहा कह भवति? अस्मिनपदि यहा अस्ति अतहा अस्य संथि विच्छे दहा भोजनं करोति इति भवति अस्य विकल्परूपं भवति भोजनं करोति इति तृतियं उदाहरणं वर्तती सायं कालहा इति अस्य संथी विच्छे दहा भवती सायं कालहा इती अस्य विकल्परूपम भवती सायं कालहा इती चतुर्थम उदाहरणं वर्तते त्रुनन ज्वलती इती अस्य संथी विच्छे दहा कहा भवती अस्मिन्पदे न्य इती चवर्गस्य पंचमवरणह अस्ती अतहा अस्य संथी विच्छे दहा त्रुणं ज्वलती इती भवती अस्य विकल्परूपं त्रुणं ज्वलती इती भवती पंचमं उदाहरणं वर्तते विद्यान धारयती इती अस्य संथी विच्छे दहा कहा भवती अस्मिन्पदी न इती तवर्गस्य पंचम वर्णाह अ अतहा अस्य संथि विच्चे दहा विद्याम धारयती इति अस्य विकल्परूपं विद्याम धारयती इति भवती शष्ठम उदाहरणम वर्तते धनन ददाती इति अस्य संथि विच्चे दहा कह भवती अस्य संथि विच्चे दहा धनम ददाती इति भवती अस्य विकल्परूपं धनम ददाती इति भवती अंतिमं उदाहरणम वर्तते शत्रुन जयती इति अस्य संथि विच्चे दहा कह भवती अस्य संथि विच्चे दहा भवती शत्रुम जयती इति अस्य विकल्परूपं भवती शत्रुम जयती इति अधह प्रदत्त सूक्तिशु हरिताक्षर पदानाम संथिच्चे दं कुर्मः अधह काष्चन सूक्त यह संति सूक्तिशु हरिताक्षरेशु विद्यमानानाम पदानाम संथिच्चे दं कुर्मः किंकुलेन विशालेन विद्याहीनेन जिन्तुना इती प्रथमा सुक्तिही वर्तते। अस्याम सूक्तव किंकुलेना इती संधिपदम अस्ति, अस्मिन्पदी कवर्गस्य पंचमवर्णह इती अस्ति, अतहा अस्य विच्छेदह किंकुलेना इती भवति, यतोही अनुस्वारस्य स्थानी पंचमवर्णह भवति, येश्वह नियमह परसवर्ण संधव सर्वत्र नैत दस्त्रम् मनुष्येशु प्रयोक्तव्यं कथंचना इति दितिया सुक्तिही वर्तते। अस्याम् सुक्तो संधियुक्तम् पदम् कथंचना इति अस्ति अस्य संधि विच्छे दहा कह भवती। अस्य संधि विच्छे दहा कथंचना इति भवती। पापि नांच सदा धुक्खम इति तृतिया सुक्तिही वर्तते। अस्याम् सुक्तो संधियुक्तम् पदम् वर्तते पापि नांच इति। अस्य संधि विच्छे दहा कह भवती। अस्य संधि विच्छे दहा पापि नांच इति भवती। विद्वत्वंच न्रुपत्वंच नैवतुल्यंक दाचना इति चतुर्थी सुक्तिही वर्तते। अस्याम् सुक्तो विद्वत्वंच न्रुपत्वंच तुल्यंक दाचना इति त्रेणी संधियुक्तम् पदानी संधि। विद्वत्वंच इत्यस्य संथि विच्छे दहा कहा? विद्वत्वंच इत्यस्य संथि विच्छे दहा विद्वत्वंच इति भवति डुपत्वंच इत्यस्य संथि विच्छे दहा कहा? डुपत्वंच इत्यस्य संथि विच्छे दहा डुपत्वंच इति भवति इत्यस्य संधि विच्छे दहा कहा? तुल्यं कदाचेना, इत्यस्य संधि विच्छे दहा, तुल्यं कदाचेना, इती भवती. अस्माभिही अधीतम यदा पदांत मकारात्परे व्यंजन वरणाह भवंती तदा मकारस्यस्थानी अनुस्वारह भवती यथा अहं पाठं पठामी इती यदा अनुस्वारात्परतः वरगीय व्यंजनानी भवंती तदा अनुस्वारस्यस्थानी विकल्पेन तस्य वरगस्य पंचमह वरणह भवती यथा राधा विद्यालयं गच्चती इती यदा अनुस्वारह अपदान्तः भवती तदा वरगीय वरणेशु परेशु तस्यस्थानी नित्यं पंचमह वरणह भवती यथा शेंका इती अनेनसह परसवर्ण संथिही इती कभागह समाप्तह अग्रिमे पाठे पुनह मिलामह धन्यवादह अनुस्वारह